दोस्तों, welcome back to my channel once again. आज की वीडियो में हम बात करेंगे पावर लेजर के बारे में, यानी कि पावर टोकन के बारे में। अगर आपने कुछ देखा होगा, बाइनेंस में काफ़ी देर से ये ट्रेंडिंग पे चल रहा है। करंट प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो 0.6 डॉलर के आसपास आपको देखने को मिलेगा। अगर आज की हम बात करते हैं तो 7% का पंप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर कल की अगर हम बात करते हैं तो 24% का पंप यहाँ पे देखने को ये मिला था। तो ये जो टोकन है बिल्कुल यूनिक है, कैसे ये काम करता है सब कुछ आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा इस वीडियो में। So make sure do watch my video till end. और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो मेक श्योर कीजिए कि चैनल को करिए सब्सक्राइब, क्योंकि 10 लकी सब्सक्राइबर्स को मिल सकते हैं 10 पोल्का डॉट्स, जैसे हमारा मिशन 1000 सब्सक्राइबर का पूरा हो जाता है। तो यहाँ पे पावर लेजर की हम बात करेंगे तो इसको इसको इथेरियम की ब्लॉकचेन में इसको बनाया गया है। ये एक तरह का प्रोटोकॉल है। यहाँ पे हम नीचे इसका ग्राफ देखें, अगर एक दिन का ग्राफ देखें तो काफ़ी डिसेंट सा ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। ये पंप और ये डंप और फिर से एक पंप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर ऑल की अगर हम बात करते हैं तो 2018 के आसपास इसमें ठीक ठाक हमको पंप देखने को मिला था। उसके बाद हमको एक तरह का यहाँ पे रग पुल देखने को मिला और उसके बाद रिसेंट की अगर बात करें पिछले साल से यहाँ पे आपको अच्छा खासा यहाँ पे पंप देखने को मिलेगा। तो उसका रीज़न क्या है, पहले उससे बात करते हैं कि ये काम कैसे करता है। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं व्हाट इज पावर लेजर, यानी कि पावर क्या है। Power Ledger is a technology company that builds software for distributed and decentralized energy markets for a sustainable future. It has developed a blockchain-based platform that enables the tracking and trading of energy, flexibility service, and environmental commodities. Its goal is to provide a platform for a fully modernized, market-driven grid that offers uh, consumers a choice in their energy while driving the democratization of power. तो पावर लेजर क्या करता है, जो भी हमारी, जो भी ये जैसे हमारी जो एनर्जी होती है सस्टेनेबल एनर्जी, जैसे हम बात करें सोलर एनर्जी वगैरह की, तो उसमें ब्लॉकचेन को कंसेप्ट को वो जोड़ता है एनर्जी के साथ। जैसे हमारे जो ग्रिड वगैरह होते हैं वहाँ पे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यहाँ पे यूज़ होता है। पावर लेजर से अगर बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी है जिसके क्लाइंट्स आपको 11 कंट्रीज में मिलेंगे। अगर बात करें इंडिया की, जैसे कि आपको पता होगा इंडिया का भी सबमिट हुआ था यूएस में, तो वहां पे इंडिया ने माना था कि हम 2030 तक अपना जितना भी एनर्जी है वहां पे कार्बन का एमिशन वहां पे अप, अपना जीरो कर देंगे। तो उस वजह से इंडिया ने काफ़ी सारी कंपनीज को इनवाइट किया है कि हमारे यहाँ पे सोलर प्लांट आप खोलिए। आपने देखा होगा फ्रांस ने हैवी इन्वेस्टमेंट की है इंडिया में अपने सोलर सिस्टम को लेके। ऑस्ट्रेलिया ने भी यहाँ पे आ, इसका यूज़ किया है और वहाँ पे पावर लेजर टेक्नोलॉजी का, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया यूज़ कर रहा है।
तो ये बेसिकली क्या करता है, एक तरह का ब्रिज प्रोवाइड करता है जितनी भी हमारी एनर्जी होती है सोलर एनर्जी को और ब्लॉकचेन पे उस पर एक ब्रिज एज ए ब्रिज ये काम करता है। तो वो बेसिकली ब्लॉकचेन को जोड़ता है पावर लेजर के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो who are the founders of Power Ledger. तो यहाँ पे आप देख सकते हो doctor Jemma Green is the executive chairman of Power Ledger और फाउंडर इन्होंने फाउंड किया था 2016 में ये। तो after decade in corporate finance in UK, doctor Green return home to Perth to pursue a doctorate at Curtin University in electricity market distribution. तो बेसिकली इन्होंने क्या किया कि यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी में इनको कुछ डिग्री हासिल है university, Curtin University in electric electricity market distribution. तो इलेक्ट्रिसिटी मार्केट डिस्ट्रीब्यूशन में इन्होंने कंसेप्ट ब्लॉकचेन का यहाँ पे लिया है और ब्लॉकचेन को इलेक्ट्रिसिटी मार्केट डिस्ट्रीब्यूशन से इन्होंने कनेक्ट कर दिया। तो ये सबसे यूनिक प्रोजेक्ट आज तक का माना जाता है। अगर बात करें पावर लेजर की तो आपको बेसिकली ये हर एक आपको एक्सचेंज में मिल जाएगा, Coinbase, Binance, Bithumb, KuCoin, Upbit, Gate io, हर एक आपको एक्सचेंज में ये मिल जाएगा। वजीर एक्स का मेरे को इतना नॉलेज नहीं है कि इसमें है कि नहीं है। अगर आप भी इसमें थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करना चाहते हो, जैसे ये थोड़ा डाउन जाता है तो आप यहाँ पे थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर सकते हो। और किसी भी तरह की फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहा हूँ, अपनी एक रिसर्च के बाद ही इसमें इन्वेस्ट करें। तो अगर आपके पास बाइनेंस नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे लिंक दिया होगा बाइनेंस का, वहाँ से आप बाइनेंस को डाउनलोड कर सकते हो, साइन अप कर सकते हो और उसके बाद इसमें आप ट्रेडिंग कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं इसकी वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आप इसकी वेबसाइट देख सकते हो, सब कुछ इन्होंने क्रिस्टल क्लियर यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, कैसे कैसे हैं, किस किस पे ये काम करते हैं, कैसे ये ट्रेस करते हैं ब्लॉकचेन का टेक्नोलॉजी यूज़ करके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वर्ल्ड मैप, यहाँ पे हम देख सकते हो हमारा प्यारा भारत, तो यहाँ पे भी इस टेक्नोलॉजी का यूज़ हो रहा है। ये यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया आपको दिखेगा, यहाँ पे भी इसका यूज़ हो रहा है। तो यहाँ पे आप अमेरिका का देख सकते हो, तो ये यहाँ पे अमेरिका है, यहाँ पे ये कैलिफोर्निया वगैरह, टेक्सास वगैरह आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे भी इसका यूज़ हो रहा है। तो आस्ता आस्ता इसमें एक अच्छी खासी ग्रोथ की उम्मीद है। तो मुझे ये टोकन थोड़ा स्पेशल लगा तो मैंने सोचा कि आपको इसके बारे में एक्सप्लेन कर दूं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.